दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल हमारे चैनल दमेडिकल हफ़े तो अब आ गया है जी अनम स्टुडेंट्स का एक्जाम का सीरीज तो अब देखो जैसे ही अब एक्जाम स्टार्ट हो चुके हैं और अब कहें कि अब इंपोर्टेंट कोशन्स पढ़ने की भारी आ च आपके लिए जी एनम के लिए एनार्टमी एंड फीजियोलोजी के कुछ इंपोर्टेंट कोशन्स जिनको अपने कुछ कवर करेंगे और ये कोशन्स करने के बाद में आप अपको अच्छा स्कॉरिंग आप कर सकते हैं तो आएए देखते हैं कौन से कौन से वह कॉशन्स है जिनको अपनों को कवर करने हैं तो सबसे पहले देखिए कौशन्स नमबर वन से तो एकस अपको क्या पता होना ंँचैन से के बारे में और आपको पता होना चैये और सेल का डाइग्रावम तो ये बनते हैं और types of tissues तो यह question भी अपनोंगो complete करना है cover up करना है then composition question number 3 आपका composition of blood and function composition of blood मतलब कि blood के constituents blood में क्या क्या चीज़े होती है वो चीज़ें आपको explain करनी है plus blood का function तो यह आपको cover करना है इस question के अंदर then next question कहता है आपका heart अब heart में आपको heart का structure, heart का diagram, heart का function यह चीज़ें आपको आने चाहिए then circulation of blood, blood का circulation और cardiac cycle के बारे में इन चीज़ों के बारे में आपको cover up करना है इस section के अंदर then next question आपको कहता है कि lymph node and spleen lymph node के बारे में पढ़िए और spleen के बारे में पढ़िए यह आपके लिए एक important topic और then question कहता है digestive system के बारे में explain करना है और function की digestive system का function क्या होता है और digestive system आपका होता क्या है तो यह topic भी अपनोंको exam point of view से cover up करना है then next question अपना रहेगा external and internal genital organs यानि female के and male के जो genital organs है internal and external बहुत अपनोंको यह cover up करने है तो यह questions आपको बहुत ही मदद करने वाले हैं आपको एक अच्छा scoring करने के दिए फिर अपने कुछ next question और देखते हैं जो कि आपको अच्छा scoring करने में help करेंगे करने की आपको अपने तक यह कसा के और देखते हैं तक न्हपने ना रहेगा तो किसके बारे में बढ़ेंगे अपने एंडोक्राइब ग्लाइब तो इसके बारे में आपको बता होना चाहिए देन अपना नेक्स्ट कोश्चन रहेगा कोश्चन नमबर नाइन इसके बारे में बढ़ेंगे अपने किसके बारे में लंस के बारे में लंस के बारे में आपक लंज का फंक्शन, लंज का डाइग्राम, देन उसका स्ट्रक्चर, यह चीदे आपको पता होने चाहिए, एंड इसी में इंपोर्टेंट, मेकैनिजम, ओ, रेस्पाइडेशन, एंड, मसल्स, ओ, रेस्पाइडेशन, तो यह आपको कवर अप करना है, इसके अंदर किसके अंदर लंग्स के अंदर यह टोपिक आपको कवर अप करते में जाना है, देन, अगला कुश्चन आपका रहने वाला है, डिफरेंस, यानि दोनों के बीच में अंतर बताना है, आप डिफरेंस बिट्विन, सेरेब्रम, एंड, सेरेबैलम, तो यह कुछ आपके कॉश्चन रहने वाले हैं, एक्जाम सिरीज, पॉइंट, वन के अंदर, इनाटमी एंड, फीजियोलोजी के अंदर आपको, एक्जाम सिरीज के अंदर वन, यह कुश्चन कुछ, मोस्ट इंपो करेंगे, जो कि आप इन कॉश्चन को देखेंगे, डिटेल में बढ़ेंगे, तो क्या है कि आप इनको एक, इनके थुरू, आप एक अच्छी स्कोरिंग कर सकते हैं, इन कॉश्चन के थुरू, यह कॉश्चन बहुत ही इंपोर्टन तरीके से इनको निकाले गए हैं, अलग segregate किया गया है ताकि क्या है कि आप लोग इसको पढ़ सके और एक अच्छे नमरों से अपने आपको और भी secure कर सके एक अच्छा percentage के लिए आप जा सके I hope आपको ये questions अच्छे लगे होंगे और ये questions आपको जरूर complete करने है और ये अपना जो exam series का section 1 था यानि part 1 हम और भी questions आपको important questions आपके लिए ले के आएंगे ताकि आप एक अच्छे नमरों से पास हो सके अच्छे नमरों से percentage बना सके और अपने आपको और भी ज़्यादा confident feel कर सके ये topics cover करने के बाद में तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो और हमारा important questions चाहिए जिससे कि आप एक अच्छी marks percentage गेल कर पाएं तो मिलते हैं एक next वीडियो के साथ में thank you all